चलिए आगे बढ़ते हैं और रुकरते हैं को और बड़ी जानकारी का ब्रेकिंग न्यूस का जिस तरह से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं जिस परकार से पॉजिटिविटी रेट में बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है वो कही न कही चिंता का विश्य है और इन सब के बीच ये बड़ी और महत्पून जानकारी आपको बता दें प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी कोरोना के हालातों को लेकर समिक्षा बैठक कर रहे हैं और साफ तोर पर कई तारा की संभावना यह हैं कि इस बड़ी बैठक में कोई बड़ा निर्देश या निर्णय भी लिया जा सकता है कोरोना को काबो में पाने के लिए तमाम राज्य सरकारों की और से पाबंदियां लगाई जा रही हैं लेकिन इसके बावजूद भी जो मामले हैं वो बहुत तेजी के साथ बढ़ रहे हैं कोरोना के हालातों को लेकर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी समिक्षा बैठक कर रहे हैं बीते दिनों जिस परकार से कोरोना की जो रफ्तार है वो देखने को मिली है उससे कई न कई चिंताएं जरूर बढ़ी हैं ना सिर्फ केंदर सरकार बलकि राजे सरकारों की भी गोर्तला बैकी से पहले दिसंबर के महीने में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने समिक्षा बैठक की थी हाला कि दिसंबर के महीने के मुकामले जन्वरी में हालात बहुत तेजी से बदले हैं बहुत तेजी से बदले हैं और बहुत तेजी के साथ बिगरते हुई भी नजर आ रहे हैं स्वास्ते करमचारी कोरोना पॉजितिव हो रहे हैं संसत में संसत से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक कोरोना का कहर देखा जा रहा है कई सो करमचारी संसत भवन के भी कोरोना संकर्मित पाई गए हैं तो वहीं सुप्रीम कोर्ट के भी कई जजों में कोरोना संकर्मित की पुष्टी हुई है इस बीच जिस तरह से लगाता और स्वास्ते करमचारियों में भी कोरोना संकर्मित फैल रहा है वो कहिना कहिन चिंता जनक है और स्पर्श शर्मा हमारे सयोगी इस खबर पर और बाचीत के साथ जुड़ गए हैं स्पर्श ये बड़ी और महतपूर बैठक आज परदान मंतरी नरेंदर मोदी कर रहे हैं कोरोना के हालातों को लेकर क्या कुछ ताजा जानकारी परदान मंतरी की समिक्षा बैठक से जुड़ी हुई देखे पी-एम नरेंदर मोदी के अदेक्ष्टा में ये जो समिक्षा बैठक है वो फिलाल चल रही है बैठक की बात करें तो प्रधान मंतरी नरिंडर मोदी आझ जो है इस बैठक में शामिल एइसके अलावा जो हेल्थ मिनिस्टरी है उसके ऑफीचल जो है इस बैठक में शामिल है इसके अलावी अलग immune to assे जुडए वे जो लोग है वो इस बैठक में जो है शामिल नज़र आर रही है इस बैटक की बात करें तो स्वासमंतरी मंसुख माडविया भी इस बैटक में मौजूद हैं और किस तरीके के हालात देश में फिलाल कोरुना को लेकर चल रहे हैं उसकी इस्तिती की जानकारी प्रधानमंतरी नरेंदर मोदी जो तमाम ओफिशियल्स हैं उनसे जो हैं लेते में नज़र आ रहे क्योंकि हमने देखा कि पिछले कुछ दिनों में जो मामले हैं उसमें तेज गती से इजाफा जो है देखने को मिला है अचानक मामले जो हैं डेड़ लाक के बार पहुंच गए हैं और अब किस तरीके से इन मामलों पर रोक फाम लगाई जा सकती है या फिर किस तरीके से इन मामलों को जो है रोका जा सकता है होस्पिटालिटी रेट को जो है जो है ना भढ़ने दिया जाए इन तमाम मसलों को लेकर फिलाल प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी के अध्यक्ष्टा में बैठक चल रही है इस पर जिस तरह से तमाम पाबंदिया औ देखे इसमें ये हो सकता है कि केंदर सरकार और राज्य सरकारे मिलकर किस तरीके से साथ मिलकर कारे कर सकती है ताकि कोविड की स्थिती पर रोक थाम लगाई जा सके है इसके साथ साथ वैक्सिनेशन की गती किस तरीके से तेज और बढ़ाई जा सकती है इसको लेकर हो सकता ह कि आज की बैठक में किसी प्रकार का जो मंत्र है वो प्रधान मंत्री ने अंदर बोधी की तरफ से निकल कर सामने हैं क्योंकि अगर हम पिछले कुछ दिनों का गिराफ देखे 27 जंबर को मार्ट पर 6358 मामले देश में थे लेकिन 8 जनवरी आते आते एक लाक डेड़ लाक से उपर मामले जो हैं वो भारत में देखने को मिल रहे हैं तो कुछ इस हिसाब से समझा जा सकता है कि किस तरीके से जो आज जो कोरुना है वो एक बार पिर से कहर बर पाता हुआ नजर आ रहा है हला कि राद बड़ी ख़बर से यह है कि होस्पितालिटी रेट जो जो दूसरी लेहर में देखने को मिला था उस तरीके का भी नहीं है तो इसलिए एक रिव्यू मीटिंग जो है इसको कहा जाता है तो वैक्सिनेशन को लेकर भी प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जरूर कोई ना कोई मंत्र इस बैठक में दे सकते हैं तो जो ओमिक्रोन वेरियंट है जो फिर कोविड है वो आज जो है कही ना कई हलका जो है लोगों में असर करता है नज़राएगा बसलन अतना जादा सीवियर लोगों को जो है नहीं होगा कोविड क्योंकि अभी तक तमाम रिपोर्ट्स ये कहती हुए नज़रा रही है को लेकर आज की इस बैठक में चर्चा जा रही है बहुत और शुक्रिया इस परश इस तमाम जानकारी के लगातार आप से आगे भी अपडेट लेते रहेंगे तो बतादें आपको ये बड़ी और महत्पूर्ट जानकारी प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी वीडियो कॉन्फ